आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ, उससे पता चलेगा प्रोफेसर इतनी स्लिम कैसे हैं। जी हाँ मैं पीती हूँ हमेशा ग्रीन टी। तो देखिए, ये है मेरी ग्रीन टी का बॉक्स। ये वेस्ट नहीं करती हूँ मैं, इसे हमेशा कुछ ना कुछ यूज़ कर लेती हूँ। तो उसी का यूज़ आपके लिए भी आज मैं लेकर आई हूँ। तो देखिए, इस तरीके से सारे पार्ट को कट करके अलग कर दूँगी मैं और फिर इसके जो पीसेस कट किए हैं उसे अंदर की साइड इस तरीके से स्टिक कर दूँगी, जिससे हमारे बॉक्स में मजबूती आ जाए। अब पेपर टेप की हेल्प से बैक साइड में भी इसे थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से स्टिक कर दूँगी ताकि ये जो पार्ट रहते हैं अलग अलग नहीं हो। तो देखिए, इस तरीके से मैंने सब तरफ पेपर टेप लगा दिया है। अब मैं इसे कवर करूँगी पेपर से। तो पेपर को हमें किस तरीके से मेज़र करना है वीडियो में आप देख रहे हैं। इस तरीके से पूरा मेज़र करके अब मैं पेपर को डबल ले लूँगी और जिस तरीके से हम कॉपी पे कवर चढ़ाते हैं सेम उसी तरीके से हमें इस बॉक्स को भी कवर कर लेना है। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल Stitchingprofessor को, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको मिलती रहे मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन। तो देखिए, अब मैंने जो पेपर कट किया है फेविकॉल से इसके ऊपर इस तरीके से रोल करूँगी और पूरा इसे कवर कर दूँगी। फिर इसके चारों कॉर्नर कट करके अंदर की साइड इसे फोल्ड करते हुए स्टिक कर दूँगी। मॉर्निंग वॉक पे मैं जाती हूँ तो मुझे गार्डन में कोई भी लकड़ी वगैरह अच्छे शेप की मिलती है तो मैं उसे उठा के ले आती हूँ। मेरे घर वाले इस बात से बहुत परेशान हैं। मेरा बेटा बोलता है, मम्मी आप पूरा कबाड़ा घर में ही लेकर आती हो। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ मेरा बॉक्स रेडी है। तो मैं इसी लकड़ी की बात कर रही थी। अब बॉक्स के अकॉर्डिंग इसका मेज़रमेंट लूँगी और इसके बहुत सारे पीस कर लूँगी। अब मैंने लिया है सैंड पेपर, इसे रेजमाल भी बोलते हैं। तो इसके ऊपर मैंने जो लकड़ी के पीसेस किए हैं उसे इस तरीके से रब करेंगे तो हमारी लकड़ियों में फिनिशिंग आ जाएगी, लगने का बिल्कुल भी डर नहीं रहेगा। अब देखिए फेविकॉल की हेल्प से हम इस बॉक्स के ऊपर लकड़ी आगे पीछे पूरे अच्छे तरीके से स्टिक कर देंगे। क्योंकि हमने पेपर लगाया है तो फेविकॉल से भी ये लकड़ियाँ बहुत इजीली स्टिक हो जाएँगी। तो मैं कुछ आपको फेविकॉल का भी यूज़ कर रही हूँ और कुछ मैं मैं आपको ग्लू गन का भी यूज़ करके बताऊँगी। तो देखिए इस तरीके से मैं सारी लकड़ियाँ इस पर स्टिक कर लूँगी। जब पूरी लकड़ियाँ स्टिक हो जाएँगी तो बैक साइड में फेविकॉल लगा के और एक पेपर का पीस इस पर फिनिशिंग के लिए स्टिक कर दूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमें इसके ऊपर इसे स्टिक कर देना है। अब मैंने लिए हैं पुराने बॉटल के कुछ ढक्कन। तो देखिए इन ढक्कनों को लेते समय आपको ये देखना है कि इनकी ऊंचाई एक बराबर हो, क्योंकि इससे हम इस बॉक्स के बनाएँगे स्टैंड। जी हाँ, पैर मैं इसके बना रही हूँ। तो देखिए चारों कॉर्नर पे इस तरीके से मैं इसे स्टिक कर दूँगी। अब देखिए आपको मेरे पूरे बॉक्स का लुक दिख रहा है। अब मैंने लिया है ब्राउन कलर। अब एक कटोरी में दो ब्रश कलर लूँगी और कुछ पानी मिला के उसे थोड़ा सा पतला कर लूँगी और फिर इन लकड़ियों पे उसे पेंट करूँगी।
आप चाहें तो कोई और भी कलर ले सकते हैं, लेकिन मैंने लिया है वुडन कलर, जिससे मेरी लकड़ियों का बहुत ही सुंदर लुक आए। तो देखिए, इस तरीके से मैं इसे पूरा कलर कर लूँगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है, please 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 background sound को अवॉइड कीजिएगा। क्या करूँ, ये मुंबई है, कभी रुकती ही नहीं है। किसी भी टाइम वीडियो बनाऊँ मैं, हॉर्न तो ज़रूर बजते हैं। हमने इसे पूरा कर लिया है पेंट। अब इस पर और कलाकारी करने के लिए मैंने ली है रोप। आप चाहें तो इतना भी रख सकते हैं, लेकिन जैसा आप प्रोफेसर को जानते हैं, प्रोफेसर किसी भी चीज़ को सिंपल तो रखती नहीं है। तो मैं ग्लू की हेल्प से ऊपर की साइड में हमारी जो रोप है उसके थ्री राउंड लूँगी और नीचे की साइड लूँगी दो राउंड। बनने के बाद अपने बेटे को दिखाऊँगी, जिस चीज़ को तुम कबाड़ बोल रहे थे उससे मम्मी ने कितना सुंदर स्टैंड बना दिया है। हीरे की परख तो जौहरी ही जानता है, है ना। तो देखिए, इस तरीके से मैंने इस पे स्टिक कर दी है पूरे पे रोप। अब मैं करूँगी इसे कलर। फिर वही मैं कहूँगी कि आप चाहें तो इतना भी रख सकते हैं। मैंने ब्लैक कलर लिया है, हल्का सा इसमें ब्राउन का भी टच आएगा, इसलिए मैंने गीले ही ब्रश से ब्लैक कलर लिया है। अब सुतली पे ब्लैक कलर करने के बाद जो हमने ढक्कन के स्टैंड बनाए हैं उसे भी मैं ब्लैक कलर कर दूंगी। अब मैंने ली है गोल्डन हाफ कट बीट। अब थोड़ा थोड़ा सा गैप दे के मैं हाफ कट बीट को इस पे स्टिक कर दूंगी। तो तैयार है आपका ऑल पर्पस स्टैंड। इसमें आप फ्लावर रख के सेंटर टेबल पे एज ए फ्लावर पॉट भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप स्पून फोक रख के डाइनिंग टेबल पे भी रख सकते हैं, पेन पेंसिल रख के बच्चे के स्टडी टेबल पे भी रख के इसे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, बना दिया ना प्रोफेसर ने वेस्ट को बेस्ट। वीडियो कैसा लगा फटाफट से कमेंट करके बताइए, क्योंकि मैं वेट करती हूँ आपके कमेंट्स का।